Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है
हाँ जगोरे हाँ जशोरे नाचो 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 वीर नाचो।
हाल ही में 95th Oscar सेरेमनी में भारत ने पहली बार दो अवार्ड जीते हैं। फिल्म RRR के गाने Naatu Naatu ने Best Original Song का अवार्ड जीता है। ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी में उन गानों को चुना जाता है जिनके लिरिक्स और म्यूजिक बिल्कुल ओरिजिनल होते हैं। वहीं the elephant whispers best documentary short film बनी है। ग्लोबल फिल्म इंडस्ट्री का सबसे बड़ा पुरस्कार पिचानवे Academy awards यानी oscar awards 2023 Los Angeles के डॉल्बी थिएटर में आयोजित हुआ था। Naatu Naatu के म्यूजिकल कंपोजर MM Keeravani और गीतकार चंद्र बोस ने अवार्ड लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर Naatu Naatu के गीतकार सहित पूरी टीम को बधाई दी है। अब हम बात करेंगे Naatu Naatu गाने की लोकप्रियता के बारे में। तेलुगु गीत Naatu Naatu song MM Keeravani ने कंपोज किया है। उत्तर भारत में इन्हें एम एम करीम के नाम से जाना जाता है, यानी कि बॉलीवुड में इन्हें एम एम करीम के नाम से जाना जाता है और चंद्र बोस ने इसे लिखा है और इस गाने को जूनियर एनटीआर और ram charan पर फिल्माया गया है। इसे आवाज काल भैरव और राहुल सिपलीगुंज ने दी है। ये गाना हिंदी में नाचो नाचो, तमिल में नट्टू कुत्थू और कन्नड़ में हल्ली नातू के रूप में रिलीज किया गया था। इस गाने ने 80वें गोल्डन ग्लोबल अवार्ड में Best Original Song की कैटेगरी में अवार्ड जीता था। इससे पहले Naatu Naatu ने बेस्ट सॉन्ग के लिए क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड भी जीता था। RRR दो क्रांतिकारियों की काल्पनिक कहानी पर बनी फिल्म है। फिल्म RRR ram charan और जूनियर एनटीआर की लीड रोल वाली एक हिस्टोरिकल फैंटेसी फिल्म है। RRR दो क्रांतिकारियों की काल्पनिक कहानी बताती है जो भारत में ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ते हैं। राजामौली ने कहा था कि उन्होंने Naatu Naatu को एक एक्शन सीक्वेंस के रूप में देखा था जिसमें दो स्वतंत्रता सेनानी एक ब्रिटिश अधिकारी को डांस के जरिए अपने घुटनों पर लाते हैं। SS Rajamouli के निर्देशन में बनी फिल्म RRR के Naatu Naatu गाने का खुमार देश के अलावा विदेशों में भी है। ये गाना गोल्डन ग्लोब अवार्ड और बेस्ट क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड भी जीत चुका है। इसके बाद इसकी लोकप्रियता और भी ज्यादा बढ़ गई है। ram charan और जूनियर एनटीआर स्टारर इस गाने ने जिन गानों को पीछे छोड़ा है उनमें Applause, hold my hand, lift me up और दिस इज अ लाइफ जैसे चार्ट बस्टर गाने शामिल हैं। अब हम बात करेंगे द एलिफेंट विस्पर्स के बारे में। द एलिफेंट विस्पर्स एक नेटफ्लिक्स पर डॉक्यूमेंट्री है। इसे कार्तिकी गोसाल्विश ने निर्देशित किया है और गुनीत मोगा ने प्रोड्यूस किया है। इसकी कहानी अकेले छोड़ दिए गए हाथी और उसकी देखभाल करने वालों के बीच अटूट बंधन की बात करती है। कहानी साउथ के कपल बोम्मन और बैली और रघु नाम के बेबी एलिफेंट के इर्द गिर्द घूमती है। कहानी में दिखाया गया है कि कैसे एक कपल एक अनाथ बेबी हाथी की देखभाल करने के लिए अपना जीवन समर्पित करते हैं और एक परिवार बनाते हैं। अब हम बात करेंगे फाइनल नॉमिनेशन और भारत की दावेदारी के बारे में। Oscar 2023 अवार्ड के फाइनल नॉमिनेशन में 20 कैटेगरी में फाइनल नॉमिनेशन का ऐलान किया गया था। इसमें भारत की ओर से एक सॉन्ग और दो डॉक्यूमेंट्री को अलग अलग कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया। Best Original Song कैटेगरी में SS Rajamouli के डायरेक्शन में बनी फिल्म RRR के गाने Naatu Naatu को नॉमिनेट किया गया। इसके अलावा बेस्ट डॉक्यूमेंट्री कैटेगरी में ऑल दैट ब्रीथ्स और the elephant whispers best documentary short category में नॉमिनेट हुई है। अब हम बात करेंगे Oscar अवार्ड यानी कि अकेडमिक अवार्ड की शुरुआत कैसे हुई। Oscar अवार्ड का पहले नाम Academy अवार्ड था। इसकी नींव 1927 में रखी गई थी। अमेरिका के एमजीएम स्टूडियो के प्रमुख लुइस बी मेयर ने अपने तीन दोस्तों actor Conrad Nagel, director Fred Niblo और फिल्म मेकर फीड बेटसॉन के साथ मिलकर एक ऐसा ग्रुप बनाने का प्लान बनाया जिससे पूरी इंडस्ट्री को फायदा मिले। एक ऐसा अवार्ड शुरू किया जाए जिससे फिल्म मेकर्स को मोटिवेशन मिले। इस आइडिया को आगे बढ़ाने के लिए लोगों को जोड़ना जरूरी था। उनके सामने International Academy of Motion Pictures of Art and Science बनाने का प्रस्ताव रखा गया। सारे लोग राजी हो गए। मार्च 1927 तक इसके अधिकारी चुने गए। इसके अध्यक्ष हॉलीवुड एक्टर और प्रोड्यूसर डगलस फेयरबैंक्स बने। 11 मई 1927 में 300 जानी मानी हस्तियों की दावत रखी गई, जिसमें से 230 लोगों ने 100 डॉलर में अकेडमी की ऑफिशियल मेंबरशिप ली। शुरुआत में अवार्ड को पांच category producer, director, actor, technician और राइटर में बांटा गया। इस अवार्ड का नाम रखा गया था Academy अवार्ड। पहली अवार्ड सेरेमनी के विजेताओं की घोषणा तीन महीने पहले ही कर दी गई थी। 1930 से अवार्ड नाइट की रात 11 बजे मीडिया को विजेताओं की लिस्ट दी जाने लगी, लेकिन 1940 में Los Angeles टाइम्स ने सेरेमनी से पहले ही विजेताओं की घोषणा कर दी। इसके बाद से ही विजेताओं के खुलासे बंद लिफाफे में होने लगे। Academy अवार्ड अब Oscar अवार्ड के नाम से पहचाना जाता है। 1939 में इसका ऑफिशियल नाम Oscar पड़ गया था। अब हम बात करेंगे Academy अवार्ड की ट्रॉफी के बारे में। Academy अवार्ड की ट्रॉफी तलवार लिए योद्धा की है, जो फिल्म की रील पर खड़ा है। इसके पीछे सोच है कि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम करने वालों को भी योद्धा जैसा फील कराया जाए। इसके लिए सबसे पहले एमजीएम स्टूडियो के आर्ट डायरेक्टर ने तलवार लिए हुए एक योद्धा को रील पर खड़ा करके स्ट्रक्चर तैयार किया। इस स्ट्रक्चर को फाइनल लुक दिया मूर्तिकार जॉर्ज स्टेनले ने।
बानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत टीन और सात पॉइंट पाँच प्रतिशत तांबे से बना गोल्ड प्लेटेड ये ट्रॉफी तेरह इंच लंबा और तीन पॉइंट आठ पाँच किलोग्राम का है। पहली सेरेमनी के दौरान सत्ताईस सौ एक अवार्ड बनाए गए थे। 1938 में लकड़ी की ट्रॉफी बनाई गई थी क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध के समय तांबे की कमी हो गई थी। अब हम बात करेंगे भारत के बारे में। भारत में oscar के लिए भेजी जाने वाली फिल्मों का चुनाव कैसे होता है? इसके दो तरीके होते हैं। पहला, एक फिल्म जो सरकार की तरफ से भारत ऑफिशियली एंट्री के लिए भेजती है और दूसरा प्राइवेट एंट्री। सरकार की तरफ से oscar में फिल्मों को भेजने की प्रोसेस हर साल सितंबर से ही शुरू हो जाती है। Film federation of India Bharat की सभी फिल्म एसोसिएशन से एंट्री मंगवाता है। इसमें सारी भाषाओं की फिल्में शामिल होती हैं। इसके बाद फिल्म एसोसिएशन द्वारा भेजी गई फिल्मों को जूरी मेंबर्स देखते हैं। सितंबर के अंत में एफएफआई की तरफ से oscar में जाने वाली फिल्मों की ऑफिशियल एंट्री की घोषणा होती है। सिलेक्ट की गई फिल्मों को oscar में भेजा जाता है। प्राइवेट एंट्री के लिए फिल्म मेकर खुद अपनी फिल्में एकेडमी को भेजते हैं। इसमें सरकार को कोई दखल नहीं होता है। अगर फिल्म मेकर को लगता है कि उनका काम अवार्ड के लायक है तो वे अपनी ओर से एंट्री भेजता है। अकेडमी किसे अवार्ड देगी ये फैसला उसका अपना होता है। भारत को oscar में कब कब और कैसी जगह मिली है इसके बारे में अगर बात करें तो 1958 में पहली बार oscar में भारत की तरफ से मदर India फिल्म भेजी गई थी। मदर India को टॉप फाइव नॉमिनेशन में जगह मिल गई थी, लेकिन यह अवार्ड नहीं जीत पाई थी। 1982 में भानु अथैया को फिल्म गांधी के लिए बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइनर का अवार्ड मिला था। 1991 में फिल्म मेकर सत्यजीत रे को honorary life time achievement award मिला था। 2008 में ए आर रहमान को फिल्म स्लम डॉग मिलेनियर के गाने जय हो के लिए बेस्ट ओरिजिनल स्कोर की कैटेगरी में दो अवार्ड मिले थे। दूसरा बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड ए आर रहमान ने गुलजार के साथ शेयर किया था। 2008 में रसेल पोकुटी को स्लम डॉग मिलेनियर के लिए बेस्ट साउंड मिक्सिंग के लिए अवार्ड मिला। 2023 में हम सभी जानते हैं कि फिल्म RRR के गाने Naatu Naatu ने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड जीता है। वहीं द एलिफेंट विस्पर ने बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का शॉर्ट फिल्म के लिए अवार्ड जीता है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.